दहेज प्रथा सद्धियों से चली आई एक प्रथा है जो की बदलते वक्त के साथ भी और भी गहरा होने लगी है ये प्रथा पहले के जमानी में केवल राजा महराजाओं के वन्शों तक ही सीमित थी लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया इसकी जड़े धीरे-धीरे समा पाने की लालच लड़के वाले समूचे परिवार को तबाह कर देते हैं और एक संगीन जुन कर बैठते हैं ऐसा ही एक दिल दहला देने वामला रामपूर के थाना टांडा बादली से हमारे सामने आ रहा है यहां एक विवाईता और तीन महीने की मासूम बच्ची को दहेज इसके खातर ससुराल वालों ने जिन्दा जला डाला जिससे दोनों की दर्दनाक मौत हो गई यह घटना वाकि ही मानवता को शरम सार कर देने वाली हैं यहां एक छोटी सी मासूम समेथ एक मा को जिन्दा जला दिया गया आज के दोर में भी इस प्रवीती के लोग हैं यह सो पाइता और मासूम बच्ची के शव को जीला स्पताल पोस्ट मार्टम के लिए घेज दिया गया है मिर्तत महिला के भाई ने बताया कि उन्होंने अपनी भैन का विवास संद 2015 में 14 अगस्त को महुम्मत कासीम उत्तर वाजी ठेकेदार पता महुला हाजिर पूर्थाना टान में मुस्लिम रिती रिवास के साथ किया था और अपनी हैस्थित के हिसाफसे धाम दहेज भी दिया था लेकिन शादे के कुछ दिन बाद ही यूपती के ससुराल वाले उससे परिशान रखने लगे इतना ही नहीं उसके साथ मार्पिट भी करते थे जिस से परिशान होकर बच्ची को आग लगा दी जिससे माख़ा उर सब्सक्राइब क नटवारब येगे जो पिजिट महिला उसकी बेटी को उटके सुसालिज हम करा आगल लगा करें कित्या की गई है। फिलहाल जो विजचना है उसकी जा रही है। मेडिकल करवाय जा रहा है। और तब स्थें वो तक से अधार के समय कारव की जागी। जो विजचना इसकी पर चलित है को माँ बाती की मॉत होई है। अब हम भी पताने ही उनी क्या वारा करा ग्या किस वकत मारा इमने मा बेटो का हात है इसमें तो लेगा जरतासिम में एक अजिशा है अजे तो कौन-कौन ख़तम हुए है इसमें जहां पर एक लड़की कशब हो गए इनके उजे पर लेक लुद्वा कशब हो गए का रहते हैं तांडा बादली जिला रामपु अच्छे क्या हुआ था पूरी बाद बताई इनकी शादी हुए थी 2015-14 अबस्त को अच्छा ये एक अच्छाल लड़की सही रही उसके बाद में हो टोर्चर करना चालो कर दिया हुए अच्छा मार दाल दहेच कम बढ़ती हमारे हां चलता है गाड़ी वाड़ी सब हमने दे रही थी प्रफूनों पर दमके देता था लोंड़ा भी छोड़ दूंगा मार दूंगा तो उनकी जो लड़की हुई है लाष्ट में अभी तिन-चारी महीने हुए जिसे भी जिन्दर जलाया उसको भी तो वह हमारे घर पर हुई है मतलब लड़के के घर उसके घर पर नहीं हुई ह डेखने तक नहीं आया भी जो ना वह ले गेते मना के घर आते हैं हमारे यह पर चाहलों फूंगी जारा भारके दिन्दर घर के आजमी एंथी लग बदा पांच साड़ पांच बजे और हमें पते नहीं राद भरका है हमें तो सुबह चाड़ बजे पता चला एक पडोसी उ लगों खिलाब मुकदमा हुआ है किसी को गिरफतार कर लिए पुलिस का रुआई इलाई जाते हैं कि इनको जो घृनोनी एलकेती है उसके निया फासी होगा जाए यहाँ पोस्टमाटब के लिए लिए लाइए बच्ची भी आई है लड़की की मा भी है दोनों है तो वो लोग घर से फरार हैं वो लोग सब घर ते फरार हैं पूरी फेमली घर ते फरार हैं आप कोन ह मैं भाई हूं। शेयर और सब्सक्राइब करें। घंडे वाद।